हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग? I hope आप अच्छे होंगे। Welcome to the amazing platform PhysicsWallah. मेरा नाम है ओम और आप देखना शुरू कर चुके हैं एक प्यारी खूबसूरत सी सीरीज जहां पर हम 10 मिनट के अंदर एक अच्छा सा कॉन्सेप्ट सीखने की कोशिश करते हैं और अपने NEET एग्जामिनेशन के लिए 4 नंबर को सिक्योर करने की भरपूर कोशिश करते हैं। आज हमारे डिस्कशन का जो टॉपिक होने वाला है वो है inert pair effect. नाम में कुछ कुछ मतलब छुपा रखा है इन्होंने। Inert pair effect क्या कहना चाह रहे हैं? कोई pair ऑफ इलेक्ट्रॉन है जो कि inert है, जो कि बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है, जिसको निकालना बहुत कठिन है, इसकी वजह से कंपाउंड्स पर कुछ इफेक्ट आएगा, उसी को स्टडी करना होता है inert pair effect के अंदर। चलिए देख लेते हैं। एक बात यहीं से समझाना शुरू करता हूं कि इसका एप्लीकेशन पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, तो चीजें याद रख पाएंगे आप आराम से। सुनिएगा कैसे, देखिए यहां पे तीन वर्ड्स हैं, inert pair effect, खोपड़ी में चला जाएगा। Inert pair effect तीन वर्ड्स हैं, तो याद रखना ये थ्री इंपॉर्टेंट है, थ्री इंपॉर्टेंट है। तो क्या होगा भैया, जो ये इफेक्ट है ये तीन ग्रुप पर अप्लाई होता है। कितने ग्रुप पर? तीन ग्रुप्स पर अप्लाई होता है। और ये स्पेशली देखें ना तो तीन, सिर्फ तीन एलिमेंट्स पर अप्लाई होता है, सिर्फ तीन एलिमेंट्स पर सही तरीके से ये अप्लाई होता है। ठीक है जी, क्या बोला मैंने? Inert pair effect में भैया तीन वर्ड्स दिख रहे हैं, याद करने का ये तरीका बनेगा कि वो तीन ग्रुप्स पर अप्लाई होंगे और उनके तीन एलिमेंट्स पर ही ये अपना छाप छोड़ पाएंगे। सुनिएगा कौन कौन से ग्रुप है? बोरॉन की फैमिली, कार्बन की फैमिली और नाइट्रोजन की फैमिली। तो पी ब्लॉक के इन तीन फैमिलीज पर inert pair effect apply होता है और किन एलिमेंट्स पर अप्लाई होता है, ये तो फैमिली लिखी गई है भैया, है ना। यहाँ पे ये मैं सोचना ये एलिमेंट लिखा है, यहाँ पे क्या है, इनकी फैमिलीज पर ये अप्लाई होता है। क्लियर मामला। और किन एलिमेंट्स पर? बोरॉन के अगर हम हैवियर एलिमेंट्स की बात करें तो बोरॉन के केस में आपको हैवियर एलिमेंट लिखना होगा थैलियम, कार्बन में लिखना होगा लेड, नाइट्रोजन में लिखना होगा बिस्मथ। हैवियर का मतलब आप क्या करिए, नीचे जाइएगा उस फैमिली में आपको ये लोग दिखाई देंगे। तो जो inert pair effect है स्पेशली यही थैलियम, लेड और बिस्मथ यहीं पर अप्लाई होता है। सुनिएगा भैया, ये हमारी तीनों फैमिली है, बोरॉन की फैमिली, कार्बन की फैमिली और यहां पर है नाइट्रोजन की फैमिली। इसमें भी क्या बोला गया आपसे, इसमें भी बोला गया कि ये चीज जो अप्लाई होती है वो यहां थैलियम पर अप्लाई होती है, लेड पर अप्लाई होती है, ठीक है जी, और बिस्मथ पर अप्लाई होती है, बिस्मथ पर अप्लाई होती है। अगर हम इसके एक को समझाऊंगा उसी हिसाब से बाकी को आप तुरंत समझ जाएंगे, ठीक है जी। इनको देखिएगा, अगर हम इनका क्या लिखें भैया, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, तो हम लिखेंगे जेनॉन, इसके बाद हम लिखेंगे सिक्स एस टू और क्या रहता है भैया सिक्स पी वन। देखो भैया ये है कहाँ के भैया, बोरॉन फैमिली हमारे पी ब्लॉक की पहली फैमिली है, तो यहां पर आता है सिक्स पी वन। तो सिक्स एस और सिक्स पी के बीच में कौन से लोग आएंगे, फोर एफ फोर्टीन आएगा, और क्या आता है, फाइव डी टेन आता है। क्या आता है भैया, फाइव डी टेन आता है। इसी तरीके से आप इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी लिख सकते हैं। यहां पर क्या आएगा, अंतर सिर्फ क्या होगा भैया बोलो, यहां पर हो जाएगा ये लिख देंगे आप फोर एफ फोर्टीन, फिर अगला होगा five D ten, next one is six P two, क्या हो जाएगा सिक्स पी टू। यहां पर आप लिखेंगे सिक्स पी थ्री, ठीक है जी। बाकी चीजें छाप लीजिएगा, मैं सिर्फ यहां पे भी सिक्स पी थ्री लिख के काम चला रहा हूं, छोड़िए इसको लिखते ही नहीं है, ठीक है जी। इन्हीं तरीके से उसको समझ जाइएगा। सुनना ध्यान से कृपया सुनना। अगर हम बोरॉन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो हम कैसे लिखेंगे भैया, हम लिखेंगे हीलियम, फिर हम लिखते हैं यहां पर two S two two P one. तो देखना भैया ध्यान से कृपया सब लोग, देखो भैया ये दोनों, ये जो एक इलेक्ट्रॉन है पी वन का, अगर ये निकलेगा तो क्या बनेगा, बोरॉन पे प्लस वन बनेगा, बनेगा क्या। और अगर हमने P से भी हटा दिए, S से भी हटा दिए, तो यहां से तीन इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, तो बोरॉन पे क्या बनेगा भैया, बोरॉन पे प्लस थ्री बनेगा। तो इसके दो ऑक्सीडेशन स्टेट इस तरीके से पॉसिबल है। और देखा यह जाता है कि जो हमारा प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट होता है ये सबसे ज्यादा स्टेबल है, और सबसे ज्यादा स्टेबल होने का मतलब होता है कि हमारे नेचर में जो कंपाउंड्स पाए जाएंगे बोरॉन के, वहां पर प्लस थ्री वाले ही पाए जाएंगे। बोरॉन का प्लस वन भैया ना के बराबर है, मतलब मिलता ही नहीं है। लेकिन जो हमारा थैलियम है उसके लिए देखा जाता है कि जो थैलियम का जो प्लस वन है, देखिए प्लस वन कैसे बनाएंगे, इस सिक्स पी वन से इलेक्ट्रॉन निकाल दीजिए, पहला इलेक्ट्रॉन निकला तो क्या बन जाएगा, थैलियम प्लस वन, और साथ साथ अगर आप इसको निकाल दें सिक्स एस टू को, तो क्या बन जाएगा मेरे भैया, थैलियम पर प्लस थ्री। देखा क्या जाता है कि जो थैलियम प्लस वन है वो बहुत ज़्यादा स्टेबल है, हमें थैलियम प्लस थ्री के कम से कम कंपाउंड्स मिलते हैं। तो ज़्यादा स्टेबिलिटी यहाँ पर किसकी है, कम ऑक्सीडेशन स्टेट की, जबकि ऊपर ज़्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट की। तो जो ये इफेक्ट आपको दिख रहा है ना, ये जो इफेक्ट आपको दिख रहा है कि नीचे वाला जो हमारा हैवियर एलिमेंट्स है उसका लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट ज्यादा स्टेबल है, इसी को inert pair effect कहते हैं। प्रश्न आता है कि भैया ये क्यों होता है, उसका रीजन बताइए, और इसमें inert pair का क्या लेना देना। तो भैया जी इसका जवाब ये है कि देखिए भैया, देखिए भैया सब लोग देखें, ये जो सिक्स एस इलेक्ट्रॉन्स हैं ये भैया बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते। उसका रीजन है कि यहां पर देखिए यह 24 इलेक्ट्रॉन ऐसी जगह पर मौजूद हैं जिनकी पुअर शील्डिंग होती है, और अगर पुअर शील्डिंग है और आपका सिक्स एस क्या होगा, आउटर सेल में बाहर की तरफ होगा, तो न्यू, न्यूक्लियस क्या करेगा, अंदर की तरफ बहुत अच्छे तरीके से खींच के बैठा रहेगा भैया। और हमारा एस कैसा होता है, स्फेरिकल, तो उस पर लगने वाला force of attraction by nucleus भी बहुत ज्यादा होता है, और ये लोग न्यूक्लियस के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को रोक नहीं सकते, है ना। क्यों नहीं रोक सकते, क्योंकि डी और एफ का क्या होता है, पुअर शील्डिंग होती है और इन ऑर्बिटल्स की, ठीक है जी। तो यहां सिक्स एक्स पर होल्डिंग बहुत अच्छी होगी हमारे न्यूक्लियस की, तो भैया ये इलेक्ट्रॉन्स आसानी से निकल नहीं पाते हैं। इसका मतलब ये inert बिहेवियर शो करते हैं, निकल नहीं पाते हैं या बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं करते। तो ये जो pair ऑफ इलेक्ट्रॉन हम उनको कहते हैं, ये inert pair है, ये बॉन्डिंग में नहीं जा पा रहा है। यही वो वजह है जिसकी वजह से आप कहते हैं कि ये अगर नहीं निकल पाएगा तो सिर्फ यहां से एक ही इलेक्ट्रॉन आसानी से निकल सकता है। इसी वजह से देखिए यहां पर टी एल प्लस वन ज्यादा स्टेबल है।
समझ में बात आ गया? यस सर। उसी तरीके से यहां पे भी होगा। यहां पे भी आप बोलोगे कि लेड के केस में, लेड के केस में ये इलेक्ट्रॉन तो आसानी से निकल जाते हैं, तो प्लस टू तो आसानी से बन जाएगा, लेकिन ये वाला इलेक्ट्रॉन आसानी से नहीं निकलता। ये यहां पर inert pair है, ये बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं करता। अगर नहीं करता तो आप बोलेंगे कि लेड का प्लस फोर बनाना बड़ा कठिन काम है, लेड का प्लस टू बहुत ज़्यादा स्टेबल है। तो बोलेंगे कि भैया जैसे जैसे हम ऊपर से नीचे जाते हैं लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट ज़्यादा स्टेबल होता है, लेकिन हम ऊपर की बात करें तो हायर ऑक्सीडेशन स्टेट ऊपर ज़्यादा स्टेबल होता है। और ऑक्सीडेशन स्टेट के ज़्यादा स्टेबल होने का मतलब होता है कि उस ऑक्सीडेशन स्टेट में कंपाउंड सबसे ज़्यादा पाए जा रहे हैं हमारे नेचर में। सिमिलरली हम यहाँ पर बोलेंगे, देखिएगा पीछे की तरफ देखते हुए नकल मार लीजिए, यहां पे देखिए वन थ्री का गैप है, समझ में भी आ रहा है कि यहां पर एक इलेक्ट्रॉन था क्योंकि यहां पे सिक्स पी वन, तो यहां पर सिक्स पी टू, तो यहां पर क्या आएगा सिक्स पी थ्री। इसका मतलब बिस्मथ का थ्री प्लस बनाना आसान है विद रिस्पेक्ट टू बिस्मथ के फाइव प्लस से। यही कहना चाह रहे हैं, है ना जी। आसानी से कौन बन जाएगा बिस्मथ प्लस थ्री, लेकिन प्लस फाइव नहीं बन पाएगा। क्यों, क्या रीजन है? क्योंकि यहां पर सिक्स एस टू के जो इलेक्ट्रॉन है ये जो हैं वो भाई साहब क्या है भैया, inert pair का काम कर रहे हैं। तो ये चीज समझ में आई, स्टेबिलिटी समझ में आई, खोपड़ी में ये बात गई क्या, कहां अप्लाई करना है, क्यों अप्लाई करना है, ये सब बताया जा चुका है। अगला बढ़ जाते हैं, ठीक है जी। यहां पर देखिए कुछ चीजें लिखी गई हैं, हाँ ये इसको लिख लीजिएगा, वही चीज मैंने ऊपर छाप दिया है, ठीक है जी। पढ़ लीजिए क्या लिखा है, the outer shell S electrons penetrate to n minus one d electrons and thus becomes closer to the nucleus. Actually क्या होता है कि ये जो सिक्स एस होता है वो फाइव डी के भी अंदर आ जाता है। अगर न्यूक्लियस वाइज देखो तो सिक्स एस यहाँ है, न्यूक्लियस यहाँ होगा, फाइव डी तो कहीं यहाँ बीच में होना चाहिए, अरे सिक्स वाला बाहर की तरफ होगा ना, तो वो भी अंदर की तरफ आ जाता है, न्यूक्लियस के बहुत करीब चला जाता है, तो ये इसका रीजन हो जाता है, ठीक है जी। इसको एक बार पढ़ के देख लीजिएगा, बाकी हम इफेक्ट पे चर्चा करें तो ज्यादा आनंद आएगा, ठीक है जी। आ जाइए देख लेते हैं यहाँ पे क्या है, स्टेबिलिटी ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट अभी बताया गया था। तो देखें भैया, अगर हम ऊपर से नीचे जाएंगे तो जो टी एल प्लस वन है वो सबसे ज्यादा स्टेबल होगा, टी एल प्लस वन सबसे ज्यादा स्टेबल होगा। लेकिन हम प्लस थ्री की बात करें तो टी एल जो प्लस थ्री होगा वो सबसे कम स्टेबल होगा। क्या होगा, सबसे कम स्टेबल होगा। तो ये स्टेबिलिटी का ऑर्डर है। लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट मतलब कम ऑक्सीडेशन स्टेट की बात करूं तो नीचे वाला ज्यादा स्टेबल है, हायर की बात करूं तो ऊपर वाला ज्यादा स्टेबल है। सेम कहानी यहां पर लगानी, ये वाला ज्यादा स्टेबल है। बोलो भाई बात ठीक है क्या? यहां पर क्या बोलोगे, लेड प्लस फोर ज्यादा स्टेबल नहीं है भाई, सबसे कम स्टेबल है, तो हमें ये चीज देखने को मिलती है। इसका रीजन क्या है, inert pair effect. रीजन क्या है मेरे भाई, inert pair effect. ये बोलोगे सबसे ज्यादा स्टेबल है, इस वजह से ये चीज देखने को मिलती है, ठीक है जी। यहां पर भी आप बोलेंगे ये सबसे कम स्टेबल है, तो इसलिए इस तरीके का देखने को मिलता है। तो स्टेबिलिटी समझ पाएंगे? यस सर। आगे बढ़ जाते हैं। देखो भैया, लेड जो प्लस फोर होता है वो स्टेबल नहीं है, ये बहुत ही अनस्टेबल है, तो वो चाहेगा अपने आप को प्लस टू बनाने में, बनाने को क्यों? क्योंकि स्टेबल कौन है भैया, प्लस टू वाला। तो कभी भी अगर लेड का प्लस फोर कहीं पर है तो आप बोलेंगे कि वो अपने आप को प्लस टू बना रहा है, और जो खुद को रिड्यूस करता है वो दूसरे को ऑक्सीडाइज करता है, इसीलिए जो लेड प्लस फोर है वो एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में यूज होता हुआ आपको दिख जाएगा। आगे बढ़ जाता हूं। इसी तरीके से एस एन प्लस फोर जो होता है, क्या वो एस एन प्लस टू में जाना चाहता है? नहीं जाना चाहता, क्योंकि ज्यादा स्टेबल कौन है भैया? ये ज्यादा स्टेबल है। टिन का प्लस फोर ज्यादा स्टेबल है मेरे भाई, लेड और टिन में यही तो अंतर है, ठीक है जी। इसका प्लस फोर अगर स्टेबल है तो अपने आप को किसी और फॉर्म में कन्वर्ट नहीं करेगा, क्योंकि वो अपने आप को स्टेबल महसूस कर रहा है। अगर मैं एक चीज यहां पर बोलूं कि मेरे पास क्या प्रेजेंट है, S N plus two present है, क्या प्रेजेंट है मेरे भैया, S N plus two present है, तो क्या एस एन प्लस टू अपने आप को एस एन फोर प्लस बनाना चाहेगा? तो आपका जवाब है हाँ, क्योंकि एस एन प्लस फोर जो होता है वो ज्यादा स्टेबल है with respect to S N plus two के, इस वजह से ये भाई साहब इसमें कन्वर्ट होना चाहते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये अपने आप को ऑक्सीडाइज कर रहा है तो दूसरे को रिड्यूस करेगा, इस वजह से इसको हम रिड्यूसिंग एजेंट कहते हैं, ठीक है जी। तो एस एन प्लस टू एक रिड्यूसिंग एजेंट है, लेकिन पी बी प्लस फोर एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ये बात आपको समझ में आनी चाहिए। आइए देख लेते हैं, यहां पर भी ये कार्यक्रम आसानी से होगा, है ना। प्लस फाइव अपने आप को प्लस थ्री में बनाना चाहेगा, क्योंकि प्लस थ्री वाला जो होता है वो ज्यादा स्टेबल होता है। क्या होता है? वो ज्यादा स्टेबल होता है। प्रश्न यहां पर यह है कि इन दोनों में ज्यादा स्टेबल कौन है? प्रश्न यह है कि इन दोनों में ज्यादा स्टेबल कौन है? तो मैं बता दूं, यहाँ पे लेड प्लस टू है, ऑक्सीजन का माइनस टू होता है ना, तो लेड पर आएगा प्लस टू, अगर प्लस टू है तो ये ज्यादा स्टेबल है, यहाँ पे प्लस फोर आएगा, अरे भैया यहाँ पे प्लस टू आएगा, यहाँ पे प्लस फोर, कौन ज्यादा स्टेबल? तो आप कहेंगे पीबीओ ज्यादा स्टेबल होता है। इसका मतलब अगर कहीं पीबीओ टू दिखे तो वो कोशिश करेगा अपने आप को पीबीओ टू, पीबीओ बनाने का, मतलब यहां से ये इसमें कन्वर्ट होना चाहता है। तो यहां पर हम किसकी बात कर रहे हैं? स्टेबिलिटी की बात कर रहे हैं, ज्यादा स्टेबल कौन होगा, हम स्टेबिलिटी की बात करें। सिमिलरली यहां पर क्या है भैया, देखो क्लोराइड से यहां पर प्लस टू है तो प्लस टू वाला ज्यादा स्टेबल है with respect to plus four के, लेकिन S N C L two S N C N four में तो आपको पता है कि जो एस एन प्लस फोर होता है वो ज्यादा स्टेबल है with respect to S N plus four के। ये बात ठीक है क्या? यस सर। अगली चीज देखिए, यहां पर जर्मेनियम की बात करें तो वही वाली बात है, यहां पर भी प्लस फोर ही ज्यादा स्टेबल होगा, है ना। केवल लेड, थैलियम और बिस्मथ वो लोग हैं जहां पर लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट ज्यादा स्टेबल होते हैं। कहानी ठीक है जी? यस सर। अगला देख लेते हैं। देखो भैया, जो हमारा टी एल एफ थ्री है, अब है क्या, है कुछ ऐसा कि हमारा जो टी एल है ना, यहां से हमने लगा दिया फ्लोरीन, और फ्लोरीन एक बहुत ही खतरनाक ऑक्सीडाइजिंग, बहुत ही खतरनाक क्या होता है, इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है। अगर फ्लोरीन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो क्या करेगा, इनके इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींचेगा, इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींचेगा, और इलेक्ट्रॉन्स को अगर वो अपनी तरफ खींचेगा तो फ्लोरीन अपने आप को एफ नेगेटिव की तरह से बनाना चाहेगा, तो यहां पर थ्री एफ नेगेटिव टाइप बनेगा और टी एल पर प्लस थ्री बनेगा। तो ये आसानी से कब बन सकता है, जब किसी, जब किसी सेंट्रल एटम से फ्लोरीन लगा है, फ्लोरीन लगा तो उनके इलेक्ट्रॉन को वो अपनी तरफ खींच लेगा। अगर वो अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन्स खींचेंगे तो इस टीएल पे कितने प्लस, प्लस थ्री आएंगे। तो जो हमारा टीएल एफ थ्री है एक्चुअली वो किस तरीके से एग्जिस्ट करता है, जैसा यहां लिखा गया है वैसा एग्जिस्ट करता है। तो ध्यान रखेंगे टीएल का प्लस थ्री भी एग्जिस्ट करता है, ऐसा नहीं कि एग्जिस्ट नहीं करता, लेकिन यहां पर किसके साथ करता है ये तो देख लो।
फ्लोरीन के साथ करता है। तो जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट होते हैं वही हायर ऑक्सीडेशन स्टेट बर्दाश्त कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि वही इलेक्ट्रॉन खिंचवा सकते हैं इस टीएल से, समझा दिया गया है। यहां पर देखिए टी एल आई थ्री, अब यार ना टी एल आई थ्री में ऐसा नहीं कि आयोडीन बहुत ज्यादा क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिव। अगर ये ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव नहीं है तो इनके इलेक्ट्रॉन्स को ज्यादा खींच करके अपनी खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज नहीं बना पाता है। इस वजह से आप समझिए इस लाइन को ध्यान से, इस लाइन को ध्यान से समझिए। यहां पर गलती से भी टी एल प्लस थ्री मत बनाना, यहां पर टी एल प्लस वन है, यहां पर क्या है, टी एल पर प्लस वन है। अब की बार प्लस थ्री मत लिख देना, क्यों? क्योंकि आयोडीन एक लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है, वो इलेक्ट्रॉन खींच ही नहीं सकता। अगर इलेक्ट्रॉन खींचने की ताकत नहीं है भैया तो तीन नेगेटिव चार्ज नहीं आएंगे आयोडीन के टाइप, आयोडीन की साइड में, तो हमारे टीएल पर तीन प्लस नहीं आ पाएंगे। तो आप बोलोगे प्लस वन है, लेकिन साथ साथ एक चीज आपने पढ़ा होगा आई थ्री नेगेटिव जो लीनियर स्ट्रक्चर देता है, तो ये दोनों के मिक्सचर से ये चीज मिली, मतलब ये दोनों के मिलने से ये भाई साहब मिले हैं। ठीक है जी, अगला देखते हैं बी आई एफ फाइव, है ना, बिस्मथ का ये है भैया इकलौता नोन, बिस्मथ प्लस फाइव का इकलौता नोन कंपाउंड है जो कि है B I F five, bismuth F five. Clear है मामला, पढ़ लीजिएगा। The well characterised bismuth plus five compound is this, बाकी कोई और नहीं पाया जाता, बाकी अगर कोई है तो वो क्या होगा, स्टेबल नहीं होगा। अगली चीज देखते हैं, आपके लिए होमवर्क है, ये क्वेश्चन आप करिएगा। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, आबाद रहिए, जिंदाबाद रहिए, और सीरीज को फॉलो करेंगे तो निश्चित रूप से आपको नंबर मिलने लग जाएंगे आपके इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में। धीरे धीरे मैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की तरफ ही बढ़ाऊंगा। ठीक है, बाय बाय, टेक केयर।